क्वेस्टिन नम्बर 17 अब क्वेस्टिन नम्बर 17 भी बहुत सिमिलर है एक्जेक्टी सिमिलर है इंफक्ट लेंगे जो दिया हुआ है दो बहुत असन है इसका अंसर आजेगा 4x3 q plus 4x simple हम हमेशा से करते हैं पावर मंटिप्ला हो गई और पावर में से एक सब्ट्रक्ट कर दिया तो दी वाए अगर दी एक्स बना 4x q plus 4x इसमें से 4x कॉमन ले लेंगे अंदर क्या बद जाएगा अब रैकेट में माइनस वन लिख देता हूं क्योंकि हमने पता है जो हमने प्रूफ करना है इसमें स्क्वेर डोफ माइनस वन इसलिए माइनस वन कर रहे हैं तो जिब मैं हम लैसाइड वाली हमारी चीज है यह यह से लिख نिख में सकता है x square plus 1, whole का square obviously निख सकते हैं, क्योंकि अगर आप x square plus 1 के whole के square को खोलेंगे, तो वो exactly इसके equal ही आएगे x4 plus 2, x square plus 1 के equal ही हमें चाहिए square root y minus 1 का और हमें कैसे बता है क्योंकि हमें बताया गया कि ये prove करेंगे, और उसमें हमें नजर आ रहा है square root है तो हम दोनों side पर square root ले लेंगे left side बनेगी square root of y minus 1 और right side में square root square से cancel होजेगा और x square plus 1 as it is आजेगा अब ये value आप देखिए dy by dx किसके equal बन गया 4x square root of y minus 1 क्योंकि equation number 1 में आप देख सकते हैं कि x square plus 1 किसके equal था dy by dx is equal to 4x के तो हमने x square plus 1 की value अगर निकालेंगे तो वो हमारे पास बन जेगी dy over dx over 4x और जब हम उसे यहाँ से multiply कहेंगे तो वो 4x से multiply होजेगा तो हमारा hence we proved that dy over dx is equal to 4x bracket में जो x square plus 1 है उसकी जगा exactly square root of y minus 1 लिख देएंगे and that's it यह हमने फिल्स करवा थे अगर आप यह lecture complete देखना चाहते हैं और इसके साथ साथ हजारों MCQs वो भी बिल्कुल मुफ्ट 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 तो अब भी हमारी app डाउनलोड करें HIPPO e-learning program और इसके साथ साथ don't forget to like, share and subscribe to this channel ंङे लुम इसके सbyंजी बिल्स कर दो है इसके साथ साथ जां करें हमेद्डम पान करें हमेद्ट मुफ्ट मुफ्ट खुूट कर दो कि लिए यहारों